नमस्कार, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज हम बात करने वाले हैं जो एसएससी का chsl का एग्जाम हुआ है उसकी कट ऑफ के बारे में कि क्या कट ऑफ रह सकती है, एक अनुमानित कट ऑफ, कितने कैंडिडेट एग्जाम के अंदर बैठे थे, कितने कैंडिडेट एब्सेंट रहे थे, पिछली कट ऑफ क्या थी, पिछली बार कितने फॉर्म लगे थे, इस बार कितने लाख बच्चों ने अप्लाई किया। तो हर एक चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, आप मेरे साथ आखिरी तक बने रहें। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप हमारा व्हाट्सएप और Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात करते हैं प्रीवियस ईयर डेटा के अकॉर्डिंग और इस बार के डेटा को लेके कि पिछले सालों में क्या कट ऑफ रही है, जो आपका सीबीटी वन हुआ है या tier 1 हुआ है आपका एग्जाम है SSC CHSL का। 2022 की बात करूं, 2022 की मैं बात करूं, 2022 में आपका कितनी पोस्टें थी? 3242 पोस्टें थी। करीब करीब 32 लाख कैंडिडेट ने फॉर्म भरा था, ठीक है, और लगभग 13,75,000 कैंडिडेट पेपर देने गए थे। तो इसकी आपकी कट ऑफ क्या रही थी 2022 की? एक सौ सत्तावन नंबर कट ऑफ रही थी। कितनी? एक सौ सत्तावन नंबर कट ऑफ रही थी। जैसे कि आपको पता है 100 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, और 200 नंबर का आपका पेपर होता है। ये अपन पेपर फर्स्ट की बात है कर रहे हैं, ये 2022 में थी। फिर 2023 था अपना, उसमें क्या हुआ था 2023 के अंदर वही 1211 पोस्टें थी, 32 लाख फॉर्म लगे लगभग, और कितने लाख कैंडिडेट ने पेपर दिया था? तेरह बारह लाख तिरसठ हजार लोगों ने पेपर दिया था, और एक सौ तिरपन नंबर आपकी कट ऑफ है रही थी। कितनी? एक सौ तिरपन नंबर। अब अपन बात करते हैं 2024 की कि 2024 के अंदर क्या कट ऑफ रह सकती है। तो भर्ती तो आपको पता है 2024 के अंदर कितनी है, 3712 पोस्टें। पोस्टें तो पिछले साल की कंपैरिजन किए जाए तो ठीक है, अच्छी खासी पोस्टें हैं। अगर मैं बात करूं फॉर्म कितने लगे, अब की बार 34 लाख फॉर्म लगे, बट लाखों बच्चों ने अब की बार पेपर नहीं दिया। अब की बार जो अटेंडेंस रही थी प्रेजेंट लगभग 54%, मतलब 54% बच्चे ही पेपर देने के लिए पहुंचे थे। मतलब 47 बच्चे तो ऐसे ही थे जिन्होंने फॉर्म भर दिया और पेपर भी नहीं दिया था। तो 54% की बात करें तो करीब करीब 18 लाख स्टूडेंट क्या होते हैं, पेपर देने वाले होते हैं। अगर अब कट ऑफ की बात करें कैटेगरी वाइज, चाहे ओबीसी है, चाहे जनरल है या एससी एसटी है, इनकी कट ऑफ है कितनी जा सकती है वो अपन डिस्कस करते हैं। तो प्रेजेंटेशन का पता चल गया, मतलब कितने बच्चे प्रेजेंट थे, कितने एब्सेंट थे और प्रीवियस ईयर कट ऑफ है क्या थी हमारी सीबीटी वन या टायर वन की क्या थी। अब अपन बात करते हैं कि अगर 200 नंबर में से अगर जनरल कैंडिडेट की बात करूं मैं, जनरल वालों की, तो एक नंबर से लेके एक सौ बावन नंबर के बीच आपकी कट ऑफ है रह सकती है, क्योंकि कंपटीशन हर बार बढ़ता जा रहा है। अब की बार अठारह लाख बच्चे थे, उससे पिछली बार कितने थे, ओनली तेरह लाख बच्चे थे, उसलिए पिछली बार चौदह लाख बच्चे पेपर देने वाले थे। भर्ती का भी थोड़ा फर्क पड़ेगा, पर कंपटीशन हर बार बढ़ता ही जाता है, आपको पता है। ओबीसी की बात करें तो 145 नंबर से लेके 148 नंबर है कट ऑफ रहेगी। इसी तरह एससी और एसटी की भी बात है कर लेते हैं। एससी की बात करें 130 नंबर में से 135 नंबर तक जा सकती है और एसटी की 126 नंबर से एक सौ उनतीस नंबर कट ऑफ है जा सकती है। ये एक अनुमानित कट ऑफ है। अपन ने बच्चों से बात करके डिस्कस करके कि इनका पेपर कैसा था, पेपर का लेवल क्या था, नॉर्मलाइजेशन होने के बाद कट ऑफ क्या रह सकती है, ये सब है उसके अकॉर्डिंग है बनाई गई है। हो सकता है फाइनल कट ऑफ आए वो दो चार नंबर इससे कम ज्यादा हो सकती है, क्योंकि बोर्ड ही फाइनल कट ऑफ बताएगा, अपन एक आइडिया लगा सकते हैं डिस्कशन करके। आप कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आपके नंबर कितने बन रहे हैं, कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, कितने राइट हो गए, आपने अभी तक तो ऐसे देख लिया, आइडिया लगा लिया होगा, या ये बता सकते हो कि आप कितने अटेम्प्ट करके आए हो, क्योंकि आंसर की आने से पहले आप ये तो नहीं देख सकते कि मेरे कितने राइट हो रहे हैं, कितने रॉन्ग हो रहे हैं। कि बट कुछ कैंडिडेट होते हैं उनको पूरा विश्वास होता है कि मैंने भाई सत्तर क्वेश्चन किए हैं तो मेरे दो ही गलत हैं, मान लो सिक्सटी एट या सिक्सटी फाइव सही है। कुछ क्वेश्चन स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि मैंने पूरे पूरे जो किए है वो सारे सही है। कुछ को ऐसे होता है कि दो से पाँच गलत होंगे, सात गलत हो जाएंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए। मैंने जहां तक बच्चों से बात की मोस्टली बच्चे सेवेंटी फाइव प्लस अटेम्प्ट बता रहे। तो आप भी अपने कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए। तो आज की अपडेट यही थी। इस भर्ती से संबंधित जो भी कोई अपडेट आएगी, नोटिफिकेशन आएगा या आंसर की आएगी, कट ऑफ आएगी, रिजल्ट आएगा, वो मैं आपको टाइम टू टाइम इन्फॉर्म करता रहूंगा। तो आप मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, धन्यवाद।